हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे, मज़े में होंगे और कुशल मंगल होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं बात करने वाला हूं जब भी आप अपने किसी भी टॉपिक को या किसी भी टेक्स्ट को Copy करते हैं तो वह Copy किया हुआ जो आ, सारी चीज़ें हैं वो कहाँ पर आपकी हिस्टोरी होती है उसकी और कहाँ पर वो सारी इन्फॉर्मेशन होती है। तो आज मैं इस वीडियो में फ्रेंड्स यही बात करने वाला हूँ कि आप किस तरह से अपनी जो पुरानी जो copy paste वाली जो Copy आपने जो किया हुआ मटेरियल है वो उसकी हिस्टोरी कहाँ पर आपको दिख जाए दिख सकती है। ठीक है फ्रेंड्स, जब भी आप कभी text को Copy करते हैं और आप भूल भूल से कभी कभी डिलीट कर देते हैं तो आप फिर सोचते हैं कि आप उसे कहाँ से लाऊं। तो फ्रेंड्स, ये सारा डाटा आपका एक हिस्टोरी में जमा होता है, तो आप किस तरह से वापस पा सकते हैं और वापस आप पेस्ट कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो में बने रहिए लास्ट तक और वीडियो को ध्यान से ज़रूर देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए मैं बता देता हूँ कि आपको किस तरह से आप कहाँ पर आपकी जो Copy वाली Copy आप जो भी देखते हैं समा कभी, जैसे जैसे मैं एक कहीं पर भी आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, आप जैसे इस तरह से कहीं भी टेक्स्ट करते हैं, ठीक है, आप टेक्स्ट करते हैं तो आप वो कोई भी इस तरह से आप टेक्स्ट कर लेते हैं तो आप उसको Copy कर लेते हैं। इस तरह से आप Copy करते हैं, जैसे मैं मान लीजिए बता देता हूँ, चलो ठीक है, मैंने Copy किया हुआ है एक वैसे भी, तो यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ आपको कि वो Copy किया हुआ हमारा जो जितना भी आप जो भी Copy करते हैं वो कहाँ पर आएगा। ठीक है, तो आपको एक यहाँ पर कीबोर्ड पर एक थ्री डॉट दिख रहे होंगे लाइंस, ठीक है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जब यहाँ पर आप क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर एक कितने सारे ऑप्शन देखो यहाँ पर आपको मिल रहे हैं। ठीक है, सारे ऑप्शंस यहाँ पर आपको मिल रहे हैं। तो यहाँ पर से आपको एक clipboard का जो ऑप्शन है वो भी मिल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर जब आप क्लिक करते हैं तो देखिए आपके सारे Copy जितने भी Copy किए हुए हैं यहाँ पर आपकी जो Copy किए हुए हैं वो सब यहाँ पर शो होने लगते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरह से आप अपना कोई भी कोई भी मटेरियल मान लो आप Copy करते हैं और वो भूल चूक से आपका डिलीट हो चुका है, तो आप इस तरह से वापस से उसे हिस्टोरी में देख करके पा सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो I hope कि आज की वीडियो में आपको कुछ सीखने को मिला होगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन नोटिफिकेशन ज़रूर दबाएं ताकि आपको हर अपडेट जो है इसी प्रकार हमेशा मिलते रहे। ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि मैं इस चैनल पर ऐसा ही कंटेंट यहाँ पर हमेशा लाता रहता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, और अब तक आपने हमारे जो इंस्टाग्राम को फॉलो नहीं किया है इंस्टाग्राम पर हमें, तो मैं लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, वहाँ से आप मुझे फॉलो कर लीजिएगा। जो भी प्रॉब्लम है आप मुझे वहाँ पर मैसेज कर कर बता सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।